नमस्ते। Ammu&You चैनल पर आप सबका प्यार भरा स्वागत। मैं अम्मू हमेशा की तरह आज भी एक सुंदर सी कहानी सुनाने के लिए तैयार बैठी हूँ। आज की जो कहानी है वो Gurudev Rabindra Nath Tagore की कहानी Ghar Wapasi, बड़ी ही दिल को छू लेने वाली कहानी है। Ghar Wapasi. Phatik Chakravarty गांव के लड़कों का नेता था। एक दिन उसे अचानक एक नई शरारत सूझी। नदी के किनारे एक भारी भरकम लट्ठा नाव के मस्तूल में बदल जाने के इंतजार में पड़ा था। तब Phatik ने निर्णय लिया कि सभी लड़के इसे लुढ़काते हुए दूर ले चलेंगे। लट्ठे का मालिक हैरान और गुस्सा होगा और वे सब इसका मजा लेंगे। सोचने विचारने के बाद सभी लड़कों ने इस प्रस्ताव को पूरी तरह मान लिया। जब सारे लड़के जी जान से कमर कस के इस काम को पूरा करने की तैयारी में जुटे थे, ठीक उसी समय Phatik का छोटा भाई Makhan मुंह फुलाए उस लट्ठे पर आ बैठा। उसकी खामोशी भरी उदासी देखकर सारे लड़के थोड़े निराश हो गए। एक लड़के ने डरते डरते उसे थोड़ा बहुत हिलाया भी, लेकिन वह रत्ती भर भी टस से मस नहीं हुआ। वह एक युवा विचारक की तरह सभी प्रकार के खेलों को अर्थहीन समझ चुप्पी साधे चिंतन में डूबा रहा। Phatik ने गुस्से से उसे धमकाते हुए कहा, Makhan देख, तू मुझसे पिट जाएगा, वरना फौरन उठ जा। लेकिन Makhan थोड़ा सा हिलने डुलने के बाद और आराम से जा बैठा। ऐसे मौके पर अपनी धाक जमाने के लिए सबके सामने इस जिद्दी छोटे भाई के गाल पर एक जोरदार तमाचा जड़ देना ही Phatik के लिए उचित होता, लेकिन वह इसके लिए साहस नहीं जुटा पाया। हालांकि उसने ऐसा तेवर जरूर दिखाया कि वह चाहे तो उसे अच्छी तरह मजा चखा सकता है, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, क्योंकि तभी उसके दिमाग में पहले के मुकाबले और बेहतर खेल का विचार सूझ गया जो कहीं ज्यादा मजेदार था। उसने आदेश दिया कि लट्ठे के साथ ही Makhan को भी लुढ़काना शुरू किया जाए। Makhan ने सोचा इसी में उसकी शान है, लेकिन दुनिया की दूसरी हर शान और शौकत ही की तरह उसमें भी कोई मुसीबत आने की संभावना है, इस बात का विचार उसके या किसी और के दिमाग में आया ही नहीं।
लड़कों ने कमर कसी और लट्ठे को ठेलना शुरू किया। आगे ठेलो, हैया, शाबाश जवानों, हैया। पहला चक्कर घूमते ना घूमते लट्ठे के साथ ही माखन अपनी शान और चिंतन के साथ ज़मीन पर ढेर हो गया। सारे लड़के खुशी से चिल्लाने लगे, लेकिन फटिक कुछ घबरा गया। उसे मालूम हो गया था कि अब आगे क्या होने वाला है। माखन उसी पल ज़मीन से उठा और फटिक पर झपट कर उसे ताबड़तोड़ पीटने लगा। फटिक के नाक मुँह को नोचकर वह रोता हुआ घर की ओर चल दिया। खेल बीच में ही रुक गया। इधर फटिक ने अपना मुँह पोछा और नदी किनारे पड़ी एक अध डूबी नाव पर बैठकर हाथ में पकड़ी घास को चबाने लगा। ठीक उसी समय उस पार से एक नाव घाट पर आ लगी। उस पर बैठे एक अधेड़ उम्र के सज्जन नाव से नीचे उतर पड़े। उनकी मूछें काली थी, लेकिन बाल सफ़ेद थे। उन्होंने फटिक से पूछा, चक्रवर्ती परिवार कहाँ रहता है? फटिक ने तिनका चबाते चबाते बताया, वहाँ, उधर। लेकिन इसका इशारा किस ओर था, यह समझ पाना किसी के लिए आसान नहीं था। किधर? सज्जन ने दोबारा पूछा। जाइए और खुद ढूंढ लीजिए, कहकर फटिक अपनी टांगों को आगे पीछे हिलाते हुए पहले की ही तरह तिनके को चबाता रहा। लेकिन थोड़ी देर में ही घर से नौकर ने आकर कहा, फटिक भैया, माँ बुला रही है। मैं नहीं आता, फटिक ने कहा। नौकर ने उसे ज़बरदस्ती उठाना चाहा, लेकिन फटिक तैयार नहीं। आखिर में फटिक ने, फटिक के नौकर ने उसे ज़बरदस्ती उठाकर चलना शुरू कर दिया। फटिक बेवजह अपना गुस्सा जताता हाथ पैर पटकता रहा। फटिक को देखते ही उसकी माँ आग बबूला होकर पूछने लगी, तूने आज फिर मारा? माखन को तूने आज फिर मारा? अब फटिक के तो गुस्से का कोई हाल ही नहीं। फटिक ने कहा, नहीं माँ, मैंने उसे बिल्कुल नहीं मारा था।
झूठ बोल रहा है तू? फिर झूठ बोल रहा है तू? माँ ने कहा। नहीं माँ, मैंने उसे बिल्कुल नहीं मारा। माखन से पूछ कर देखो। माखन से कुछ पूछने से पहले ही उसने अपनी पहले की गई शिकायत दोहराते हुए कहा, हाँ माँ, फटिक ने मुझे मारा। फटिक की सहन शक्ति तो जवाब दे गई। यह अन्याय था। वह लपका और माखन पर मुक्के बरसाने लगा। ये ले, ये भी और ये झूठ बोलने के लिए। माँ ने माखन की तरफदारी करते हुए फटिक को एक तरफ धकेला, फिर उसे दनादन थप्पड़ जड़ने लगी। फटिक ने माँ को दूर ठेल दिया। माँ चिल्ला पड़ी, ये क्या बदमाश, अब तू अपनी माँ को भी मारने लगा है? ठीक उसी समय उसी घाट वाले अधेड़ सज्जन ने घर में दाखिल होते हुए कहा, तुम सबने यह क्या आफत मचा रखी है? फटिक को तो काटो तो खून नहीं। फटिक की माँ पीछे हटी और उस सज्जन को देखते ही हैरानी भरी खुशी से भरकर बोली, अरे भैया, आप कहाँ से रास्ता भूल पड़े? और फिर झुककर प्यार से, आदर से उन्हें प्रणाम किया। बहुत दिन हुए बिशंबर भैया उसकी शादी के तुरंत बाद व्यापार के सिलसिले में बंबई चले गए थे। पीछे बहन यानी फटिक की माँ की दो संतानें हुई, फिर पति चल बसे, लेकिन इस बीच एक बार भी भैया से मिलना नहीं हो पाया। वह बहुत दिनों बाद कलकत्ता लौटे और आते ही बहन का पता लगाया और अब वह बहन से मिलने आए थे। कुछ दिन बड़ी हँसी खुशी में बीते। अंत में विदा होने के एक दो दिन पहले बिशंभर बाबू ने अपनी बहन से बच्चों की पढ़ाई लिखाई के बारे में पूछा। उत्तर में मामा को फटिक द्वारा कोई बात न मानने, शरारतें करते रहने, पढ़ाई की ओर ध्यान न देने और पूरी तरह से उसे अनदेखा करने के साथ ही साथ माखन के शांत सुशील स्वभाव और पढ़ाई लिखाई के प्रति रुचि के बारे में बताया गया। उनकी बहन ने दोहराया, फटिक ने मुझे बेहद परेशान कर रखा है भैया।
सारी बात सुनने के बाद विशंबर बाबू ने प्रस्ताव रखा कि वह फटिक को कोलकाता ले जाएंगे और अपने पास रखकर अपने बच्चों के साथ उसकी पढ़ाई का इंतजाम करेंगे। उनकी विधवा बहन इस फैसले पर सहज ही राजी हो गई। जब मामा ने फटिक से कोलकाता जाने के बारे में पूछा तो फटिक की तो खुशी का ठिकाना न रहा। उसने खुशी से उछलकर हामी भरी, हाँ मामा, जरूर जाऊंगा। माँ को इस बात से बड़ी राहत मिली कि फटिक के मामा के साथ जाने पर उसे फटिक की शरारतों से छुटकारा मिलेगा। कब तक दो दो बच्चों को वो संभालती, वो भी अकेले। वास्तव में उसके मन में हमेशा डर बना रहता कि यह किसी दिन माखन को पानी में ढकेल ना दे या उसका सर ही ना फोड़ दे। क्या पता उसे कौन सी आफत में डाल दे ये लड़का, कितना ही हुड़दंगबाज है। लेकिन फटिक की कोलकाता जाने की उतावली से उसे थोड़ी तकलीफ जरूर हुई। माँ का दिल था ना। इधर फटिक ने कोलकाता कब जाना है, किस दिन जाना है, जैसे सवालों से मामा को तो परेशान कर रखा था। मारे उत्साह के फटिक को नींद नहीं आती थी। आखिर कोलकाता जाते समय वो मारे खुशी के फूला न समाया। फटिक अपनी मछली पकड़ने वाली बंसी, बड़ी पतंग, कंचे सब कुछ माखन को पूरे अधिकार से सौंप गया। जाने के इस समय में फटिक की दरिया दिली की तो कोई सीमा ही न रही। कोलकाता में मामा के घर पहुंचने पर फटिक की मुलाकात मामी से हुई। मामी परिवार में इस अनावश्यक बढ़ोतरी से मन ही मन संतुष्ट होंगी ऐसा नहीं कहा जा सकता। वह अपने तीन बच्चों के साथ अपने ढंग से घर गृहस्थी जमाए बैठी थी और इसी बीच अचानक तेरह साल के एक अपरिचित, अनपढ़ और गंवार लड़के के आ जाने पर उन्हें किसी तूफान की आशंका सताने लगी। उन्हें अपने पति विश्वंभर की समझदारी पर भी तरस आया, जो उम्र के साथ थोड़ी भी नहीं बढ़ी थी। खास तौर पर तेरह चौदह साल के लड़के के समान दुनिया में कोई दूसरी बला नहीं। न तो उसकी कोई शोभा होती है, न वह किसी के काम ही आता है। और ऐसे लड़के को विशंभर अपने घर लेकर आ गए।
आप छोटे बच्चे की तरह उससे स्नेह नहीं कर सकते और ना उसका साथ किसी को भाता है। उसके मुंह से निकली छोटे बच्चों जैसी बातों को बचकानी बातें समझा जाता है और बड़ों जैसी बातों को बड़बोलापन कहा जाता है। अपने कपड़े लत्ते के नाप को अंगूठा दिखाता वह आगे बढ़ता जाता है और लोगों की नजर में यह उसकी बेतुकी आपाधापी जान पड़ती है। उसके बचपन का लालित्य और आवाज का माधुर्य अचानक कहीं मानो गायब हो जाता है और उसका चेहरा गोल मटोल से लंबोतर कोड़ों वाला बन जाता है। बचपन और यौवन के कई अपराध माफ कर दिए जाते हैं, लेकिन इस समय की किसी भी स्वाभाविक और अनिवार्य चूक को झेल पाना सहज नहीं होता। ऐसा किशोर हर घड़ी मन ही मन यह अनुभव करता है कि पूरी दुनिया में वो कहीं भी ठीक से खप नहीं पा रहा है। इसलिए वह अपने मामले में हमेशा शर्मिंदा और कातर बना रहता है। हालांकि इस उम्र में ही पहले से कहीं ज्यादा स्नेह पाने की चाह जगती है। इस समय अगर वह किसी सहृदय व्यक्ति से स्नेह या मित्रता प्राप्त कर सके तो वह उसी का होकर रह जाता है, लेकिन उससे कोई भी स्नेह करने का साहस नहीं जुटा पाता, क्योंकि आमतौर पर इसे सहारा देने जैसा समझा जाता है, जो बच्चे के लिए अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी स्थिति में कोसने और झिड़कियों को झेलता लड़का बेसहारा आवारा कुत्ते जैसा हो जाता है। अतः तेरह चौदह साल के बालक के लिए केवल अपना ही घर स्वर्ग होता है। ऐसी स्थिति में माँ बाप का घर छोड़ आए बालक के लिए कोई भी अपरिचित स्थान तकलीफ भरा होता है। घर की महिलाओं का स्नेह पाने पर वह फूला नहीं समाता, लेकिन उनसे मिली उपेक्षा को झेल पाना उसके लिए बहुत कठिन होता है। मामी के घर बिन बुलाए मेहमान की तरह उसे बहुत तकलीफ पहुंचाता था। हर अवसर पर मामी उसकी उपेक्षा और अपमान करती रहती। अगर मामी उसे कभी कोई काम करने को कहती तो वो जरूरत से कहीं ज्यादा काम कर देता। मामी जब उसके बड़े हुए हौसले को टोकती हुई कहती, अरे बहुत हुआ बहुत हुआ, अब जाओ जाकर लिखो पढ़ो, तो उसे बड़ा ही अजीब लगता, तकलीफ होती कि मामी ऐसा क्यों कह रही है, मैं तो उनकी बात मान रहा हूं। मामी के घर का दम घोटने वाला वातावरण में Phatik सुख की सांस भी नहीं ले पाता था। कहाँ स्वच्छंद गांव की हवा में रहने वाला लड़का अब शहर में आकर, वह भी एक अपरिचित घर में आकर घुटन सी महसूस करने लगा था। वह शहर से दूर कहीं जाकर खुले में सुख की सांस लेना चाहता था, लेकिन वहां खुली जगह कहाँ? मकानों और दीवारों से घिरे Kolkata में वह हर रात अपने गांव, अपने घर के सपने देखता और उसका मन वहीं लौट जाने को करता। गांव के खुले मैदान में भा भा की आवाज के साथ अपनी पतंग उड़ाता फिरता Phatik तारे तारे नारे नारे गाता चिल्लाता, ऊंचे स्वर में अपनी बनाई धुन पर राग अलापता, नदी किनारे घूमता फिरता, फिर भी दोपहर को छिछले सोते में छलांग मारता तैरता Phatik अपने संगे साथियों के साथ धमा चौकड़ी मचाता Phatik. और इन शरारतों से भी कहीं अधिक उसे अपनी माँ की याद सताती थी, जो बिना सोचे विचारे उस पर जुल्म ढाया करती थी। उसका बेबस मन दिन रात उन्हीं बातों की ओर उसका ध्यान खींचा करता। किसी मूक पशु की तरह एक अनजाना सा स्नेह, पास जाने की एकमात्र अंधी चाह, न देख पाने की व्यक्त न हो सकने वाली व्याकुलता, गोधूली बेला में किसी बछड़े के समान हृदय से फूट पड़ने वाला माँ माँ का क्रंदन, यह सब उस शर्मीले, शंकालु, दुबले, लंबे और बेतरतीब लड़के के मन में घुमड़ता रहता था। सारे स्कूल में Phatik जैसा पढ़ाई में पिछड़ा हुआ और कोई लड़का ही नहीं था। कोई सवाल पूछने पर वह मुंह बाएं ताकता रहता। मास्टर जी जब उसे पीटना शुरू करते तब भी वह एक बोझ से लदे फदे गधे की तरह अपनी पीठ पर चुपचाप सब कुछ सहता रहता। जब लड़के बाहर खेल रहे होते, वह खिड़की के पास खड़ा होकर दिखने वाले घरों की छतों की ओर एक टक देखता रहता। जब दोपहरी की धूप में किसी छत पर बच्चे कोई खेल खेलते, घड़ी भर के लिए दिख जाते तो उसका मन बेचैन हो उठता था। एक दिन उसने साहस जुटाया और मामा से पूछा, मामा मैं घर कब जाऊंगा? स्कूल में छुट्टियां होने पर, मामा ने बताया। लेकिन छुट्टियां तो नवंबर माह में होंगी, उसमें तो अभी बहुत देर थी।
एक दिन फटिक ने अपने स्कूल की एक किताब खो दी। एक तो वैसे ही पढ़ाई पूरी नहीं होती, उस पर किताब खो जाने पर वह एकदम लाचार हो गया। मास्टर जी ने उसे अब हर रोज डंडे से पीटना शुरू किया। स्कूल में उसकी मास्टर जी के सामने ऐसी हालत हो गई थी कि उसके ममेरे भाई भी उसके साथ रिश्तेदारी स्वीकार करने में शर्मिंदगी महसूस करते। फटिक के अपमानित होने पर वे जानबूझकर दूसरे लड़कों के मुकाबले कहीं ज़्यादा खुशी जताते। यह सब असह्य जान पड़ने पर एक दिन फटिक ने मामी के पास जाकर कह दी कि उसकी किताब खो गई है। मामी ने दोनों होठों के किनारों पर नाराज़गी और घृणा का भाव लाते हुए कहा, गंवार कहीं का, मैं तुझे हर महीने पाँच बार नई किताबें खरीद कर नहीं दे सकती। वह स्कूल से लौटा तो उसी रात उसके सिर में तेज दर्द होने लगा। शरीर में कंपकपी हो, शुरू हो गई। वह समझ गया कि उसे मलेरिया बुखार हुआ है। वह यह भी समझ गया कि बुखार बढ़ा तो वह मामी के लिए बेमतलब की परेशानी बन जाएगा। दूसरे दिन सुबह से ही फटिक कहीं नहीं दिखा। चारों ओर पड़ोसियों के घरों में पूछताछ की गई, लेकिन उसका कहीं से पता नहीं चला। बीती रात से बारिश हो रही थी। फटिक की खोज में लोग बुरी तरह भीगते रहे और वह भी बेकार। कहीं से उसका पता न पाकर आखिरकार विशंभर बाबू ने पुलिस को सूचित किया। दिन गुजर जाने के बाद शाम के समय पुलिस की गाड़ी विशंभर बाबू के घर के सामने आ खड़ी हुई। उस समय भी लगातार बारिश हो रही थी। रास्ते में घुटनों तक पानी भर गया था। पुलिस के दो जवानों ने फटिक को उठाकर गाड़ी से उतारा और उसे लाकर विशंभर बाबू के सामने लिटा दिया। फटिक सिर से पांव तक भीगा हुआ था। उसका पूरा शरीर कीचड़ से लथपथ था। आँखें और चेहरा लाल थे। उसकी देह थर थर कांप रही थी। विशंभर बाबू उसे गोद में उठाकर घर के अंदर लाए। फटिक को देखते ही मामी बोल उठी, अरे बाबा, पराए लड़के को लेकर इतनी मुसीबत उठाने की क्या ज़रूरत है? इसे इसके घर भेज दीजिए। मामी की बात सुनकर फटिक ने ज़ोर ज़ोर से रोते हुए बताया, मैं अपने घर ही जा रहा था, लेकिन पुलिस वाले मुझे बीच रास्ते से पकड़ लाए। फटिक का बुखार तेज होने लगा। वह सारी रात बड़बड़ाता रहा। विशंभर बाबू डॉक्टर बुला लाए। फटिक ने बुखार में तपती आँखें खोली, छत की कड़ियों की ओर पागलों की तरह देखता रहा और बोला, मामा, छुट्टियाँ हो गई हैं ना, क्या मैं घर वापस जा सकता हूँ? विशंबर बाबू ने रुमाल से आँखें पोंछी, फिर बड़े दुलार से फटिक के कमज़ोर और तपते हाथ को अपने हाथों में लिए पूरी रात उसके पास बैठे रहे।
फटिक फिर बड़बड़ाने लगा। अंत में वह उच्चे उत्तेजित स्वर में बोलने लगा, मुझे मत मारो माँ, मैं सच कह रहा हूँ, मुझे मत मारो माँ। दूसरे दिन फटिक को कुछ देर के लिए होश आया। वह किसी आशा में कमरे में चारों ओर नजरें घुमाने लगा। फिर निराश होकर दीवार की ओर मुंह फेर कर करवट बदल कर सो गया। बिशंबर बाबू उसके मन को समझते थे। उन्होंने फटिक के कान के पास मुंह झुकाकर बड़े नरम स्वर में प्यार से कहा, फटिक, मैंने तेरी माँ को बुलाने के लिए आदमी भेज दिया है। दूसरा दिन भी बीत गया। डॉक्टर ने चिंतित स्वर में बता दिया कि फटिक की हालत बहुत गंभीर है। फटिक बड़बड़ाने लगा, एक ब्याम, दो ब्याम, चार हाथ के बराबर माप होता है एक ब्याम। कोलकाता आते समय फटिक को कुछ रास्ता स्टीमर से तय करना पड़ा था। तब खलासी लोग मोटा रस्सा पानी में फेंक कर उसकी गहराई की था ले रहे थे। फटिक बेहोशी की हालत में उन्हीं की नकल उतारता जल की गहराई माप रहा था और स्वयं जैसे किसी अथाह सागर की यात्रा कर रहा था। ठीक उसी समय फटिक की मां आंधी के वेग से कमरे में दाखिल हुई और चीखते चिल्लाते हुए रोने लगी। बिशंभर ने फटिक की मां को संभालने की कोशिश की, लेकिन वह पछाड़ खाकर फटिक के बिस्तर पर गिरकर ऊंचे स्वर में रोने लगी, फटिक मेरे सोना, मेरे लाल। कुछ समय के लिए फटिक के शरीर की अशांत चेष्टाएं शांत हुई, हाथ ऊपर नीचे होने बंद हो गए और उसके मुंह से निकला, एह। फटिक की मां फिर रोने चिल्लाने लगी, मेरे लाल, मेरे बेटे, आंखें खोल। फटिक ने धीरे धीरे सर घुमाया और बिना किसी की ओर देखे धीरे से कहा, मां छुट्टियां हो गई हैं, मैं घर वापस जा रहा हूं। कितने दिल को छूने वाली कहानी, कितनी खूबसूरती से गुरुदेव ने एक बच्चे के भाव कलम से उतार डाले। कहानी आपको अवश्य अच्छी लगी होगी, नहीं अच्छी लगे हो ही नहीं सकता। तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए। आपके सारे कमेंट्स, सुझाव, फीडबैक मुझे सर आंखों पर। मुझे बहुत खुशी होती है जब आप मेरे कहानियों के बारे में कुछ लिखकर मुझे भेजते हैं। कमेंट्स का इंतजार करूंगी और खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते। एक और कहानी लेकर मैं जल्दी ही फिर सुनाने आऊंगी। तब तक के लिए नमस्ते।